Hello everyone, today we will discuss about the banking of road, second part of banking of road. देखिए प्रीवियस लेक्चर में हमने बैंकिंग ऑफ रोड के किस कौन सा केस हमने करना यूज किया था, कौन सा हमने एक केस यूज किया था बच्चों, जब रोड कैसा था, स्मूथ रोड था। स्मूथ रोड पे फ्रिक्शन तो थी नहीं, तो मैंने आपको कुछ बातें बताई थी, याद हो तो आपको। जिसने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा हो प्लीज़ पहले वो देख के आए, तब जाके बैंकिंग ऑफ रोड का सेकंड पार्ट देखे। प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि एक कर्व्ड रोड पे अगर बॉडी जा रही है और जो रोड है हमारा वो एक तरफ से उठा हुआ है, जिसको हमने बैंकिंग ऑफ रोड नाम दिया था। क्लियर है, सारी बातें हो चुकी थी। फिर मैंने आपको बताया था कि अगर सर्कुलर पाथ पे बॉडी जा रही है तो बाहर की तरफ एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगती है बाहर की तरफ, जो उसको बाहर धकेलना चाहेगी, तो उसको रोकना है, रोकने की कोशिश कौन करेगा, फ्रिक्शन तो है नहीं। तो मैंने वहाँ पे कंपोनेंट्स तोड़े, आपको बताया कि एक नॉर्मल रिएक्शन लगी, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट लगता है नॉर्मल रिएक्शन का, वो उसको बचाएगा। सारी बातें हो चुकी हैं। आज फिर से इनके बारे में डिस्कस होगा, थोड़ा सा आएगा, दोबारा आएंगी ये चीज़ें। आज हम सेकंड केस करेंगे जब रोड कैसा हो, थोड़ा सा रफ, फ्रिक्शन भी हो वहाँ पे, वहाँ पे फ्रिक्शन भी हो। तो चलिए करते हैं इसको, ठीक है। चलिए सबसे पहले डायग्राम की बात। बैंकिंग ऑफ रोड हो चुका था, क्या होता है बैंकिंग ऑफ रोड, किसको बोलते हैं, ठीक है। ऐसा रोड जिसका आउटर एज थोड़ा सा उठा हुआ हो इनर एज से, ठीक है, उसको हम बैंकिंग ऑफ रोड बोलते हैं। एंगल ऑफ बैंकिंग क्या होता है वो हम वहीं से आप स्टार्ट करेंगे, ठीक है। Angle of banking, angle of banking क्या होता है, the angle through which the outer edge of curved road um, is raised, is raised कहाँ से, अबो इनर एज, ठीक है, is called, is called angle of banking, ठीक है। इसके बारे में ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे, बात करते हैं सीधे डायग्राम पे।
ठीक है, रोड थोड़ा सा ऐसे उठा हुआ है, कल मैंने बात की थी। This is the angle of banking, जो मैंने ऊपर डेफिनेशन लिखी है, ये है वो एंगल ऑफ बैंकिंग, थीटा मैंने इसको नाम दे दिया। यहाँ पे एक व्हीकल है, ठीक है बच्चों। सबसे पहले इस पे लगने वाली सभी फोर्स आप एक्ट कीजिए। सबसे पहले इसका जो वेट होता है एम जी डाउनवर्ड डायरेक्शन में, normal reaction perpendicular to the plane of surface. कल मैंने एन को तोड़ा था हॉरिजॉन्टल और ये हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डायरेक्शन में, एन कोस थीटा ये हम पढ़ चुके हैं कल, ठीक है ना, N sine theta. Curved road पे जब गाड़ी मुड़ती है तो बाहर की तरफ एक फोर्स लगती है, centrifugal force, that is M V square by R, ठीक है, क्योंकि बॉडी चल रही है एक्सेलरेटेड फ्रेम में है और हम उस बॉडी के ऊपर बैठे हैं, तो हम बाहर की तरफ जाना चाहेंगे, एक फोर्स ऐसी लगेगी जो हमें बाहर की तरफ धकेलेगी, ठीक है, तो उसको बैलेंस कौन करेगा, एन साइन थीटा। लेकिन यहाँ पे एक और भी फोर्स है बच्चों, दैट इज फ्रिक्शन। फ्रिक्शन, चलिए फ्रिक्शन क्या होती है, जब बॉडी बाहर की तरफ जाना चाहेगी तो फ्रिक्शन उसको अपोज करेगी, ऑलवेज बी एक्ट। इसके बारे में मैं आपको बाद में भी डिस्कस करूंगा, एक बात और आएगी फ्रिक्शन के बारे में, वो हम डिस्कस करेंगे। अब देखिए यहाँ भी एक फ्रिक्शन के दो कंपोनेंट्स टूट रहे हैं, ठीक है, एक कंपोनेंट तो नीचे की तरफ टूटेगा और एक कंपोनेंट इसी डायरेक्शन में टूट रहा है। फ्रिक्शन के भी दो कंपोनेंट्स टूट रहे हैं बच्चों यहाँ पे, horizontal component and vertical component. Clear हो रही है बात? बोलो, ये थीटा है तो ये भी थीटा, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, ये थीटा तो ये कंपोनेंट कौन सा हो जाएगा बच्चों, एफ कोस थीटा, और ये हो जाएगा एफ साइन थीटा। बोलो समझ में आया? कुछ नहीं है, कल जो किया था वहाँ बिल्कुल एज it is है, बस एक नया फैक्टर फ्रिक्शन आ गया। वहाँ स्मूथ सरफेस था या रफ सरफेस, बस इसके अलावा कुछ नया नहीं किया मैंने, कुछ भी नया नहीं किया है, ठीक है। अलग से अगर इसको बढ़िया तरीके से और ज़्यादा रिप्रेजेंट करना चाहते हो, देखो फ्रिक्शन ऐसे नीचे की तरफ लग रही है टुवर्ड द सेंटर ऑफ जो भी सर्कल होता है, ये इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट बच्चों एफ कोस थीटा में टूटा है और इसका vertical component F sine theta में टूटा है। क्लियर है? जो नॉर्मल रिएक्शन है वो इस तरफ लग रही है, ये देखो, तो इसका ये कंपोनेंट एन कोस थीटा में टूटा है और इसका ये वाला कंपोनेंट एन साइन थीटा में टूटा है, ठीक है। नीचे की तरफ एम जी लग रही है, ये सारी फोर्सेज मैंने अलग अलग रिप्रेजेंट करके भी दिखा दिया यहाँ पे, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, ये कॉमन चीज़ें हैं जो आप फ्रिक्शन के चैप्टर में बहुत सारी पढ़ के आए हैं, लॉज ऑफ मोशन, फ्रिक्शन, उनमें आपने ये की होगी। तो हम ज़्यादा <clears throat> ठीक है, तो ज़्यादा डिस्कस ना करते हुए फटाफट इस टॉपिक को चलते हैं, मैथमेटिकल पोर्शन की तरफ आएँगे अब हम। तो यहाँ पे साफ तौर पे दिख रहा है कि बैलेंसिंग केस कौन कौन से हैं। एन कोस थीटा, ऊपर की तरफ कौन सा लग रहा है, एन कोस थीटा, नीचे की तरफ दो फोर्स लग रही है, एफ साइन थीटा और एम जी। अगर यहाँ से समझ में नहीं आ रहा हो ना तो कोई बात नहीं, आप सीधा डायग्राम देखिए ना भाई, एन कोस थीटा ऊपर की तरफ लग रहा है, नीचे की तरफ दो फोर्स लग रही है, एम जी और एफ साइन थीटा। अब आप कहोगे सर ये इसके बराबर क्यों रखी है आपने? अरे बच्चों, आपने लॉज ऑफ मोशन पढ़ा होगा ना, equilibrium condition, Newton's first law. Body का वर्टिकल मोशन थोड़ी ना हो रहा है, वर्टिकल मोशन नहीं हो रहा तो ये इक्विलिब्रियम स्टेट में है, तो बैलेंसिंग कंडीशन है। एन कोस, कोई सा भी कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। N cos theta is equal to M G plus F sine theta, clear है? यहाँ से एफ साइन थीटा इधर लेके आओ, is equal to M G. This is equation number one. बताओ भाई, यहाँ तक आया समझ में? इजी है, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। अभी हॉरिजॉन्टल की बात कर लेते हैं, ठीक है। बॉडी तो सर्कुलर पाथ में घूम रही है ना, ऐसे ऐसे थोड़ी ना चल रही है, हैं? एम वी स्क्वायर को बैलेंस कौन कर रहा है? अब की बार देखो, कल हमने जो टॉपिक किया था उसमें एम जी, एक और भी तो फोर्स मैं रिप्रेजेंट करूँ ना इधर, इधर कौन सी लग रही है, M V square by R. इसको कल बैलेंस किसने किया था? एन साइन थीटा ने, लेकिन अब एक और फोर्स आ गई, एफ कॉस थीटा। बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक, बहुत इंटरेस्टिंग, ध्यान से देखिए इसको। इक्वेशन नंबर सेकंड बनाओ, अलोंग वर्टिकल तो हो चुकी, अलोंग हॉरिजेंटल बनाओ फटाफट। चलिए, एफ कोस थीटा जो इस तरफ लग रही है, ये लग रही, और एक ये लग रही है N sine theta is equal to balance कौन कर रहा है, M V square by R. Clear है? This is equation number two, this is equation number two. बस अब तो जो बुक में दे रखा है बच्चों वैसा ही करवाऊंगा मैं, ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस पैदा नहीं करने वाला यहाँ पे, ठीक है। सीधा डिवाइड कर दीजिए इनको, ठीक है, first by, sorry second, second by first. चलिए, एन साइन थीटा, ठीक है, plus F cos theta divided by N cos theta M sine theta, F sine theta, sorry, F cos theta N sine theta ये रहा, ठीक है, N cos theta minus F cos theta is equal to M V square by R और इनटू में एम जी, एम से एम कैंसिल। तो <clears throat> बस अब तो इसको सोल्व करना है, तो मैं एक बार फिर से रिप्रेजेंट कर लेता हूँ इनको, ठीक है।
एन साइन थीटा था बच्चों वहाँ पे, और क्या था? F cos theta, F cos theta upon N cos theta minus F sine theta. M से एम कैंसिल हो गया था, ये देखो एम से एम कैंसिल हो गया था, V square by R G बचा यहाँ पे, ठीक है, ओके, बहुत बढ़िया। चलिए अब तो बस सिंपल सिंपल कैलकुलेशन करनी है। अभी इन्होंने क्या किया है कि एक सिंपल सा स्टेप, कैलकुलेशन को इजी करने के लिए होते हैं ये स्टेप, इनको है ना रटने की जरूरत नहीं होती। जब आप प्रैक्टिस करते हो, देखो डेरिवेशंस होते हैं प्रैक्टिस के लिए, कंसेप्ट को समझो, डेरिवेशन की प्रैक्टिस करो, जितनी प्रैक्टिस करोगे क्लियर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। किसी भी इक्वेशन को रटो मत, वहाँ दिक्कत आती है। तो अभी कैलकुलेशन को इजी बनाने के लिए इन्होंने क्या किया, divide by N cos theta, ठीक है, divided by N cos theta, और वो भी किधर, left hand side, only left hand side. क्या हो जाएगा यहाँ पे, देखिए एन साइन थीटा को मैं डिवाइड करूँगा एन कोस थीटा से, प्लस एफ कोस थीटा को मैं डिवाइड करूँगा एन कोस थीटा से, अपॉन एन कोस थीटा को मैं डिवाइड करूँगा एन कोस थीटा से, F sine theta upon N cos theta. आप समझोगे सर इतने बेवकूफ़ थोड़ी ना है, इतना तो मैथ हमें आता है। कोई बात नहीं बच्चों, मैं फर्स्ट टाइम करवा रहा हूँ आपको, तो <clears throat> पूरी डिटेल में मैं करवा देता हूँ, हर एक स्टेप में स्किप नहीं कर रहा यहाँ पे कोई भी स्टेप, ठीक है। एन से N cancel, sine by cos क्या हो जाएगा बच्चों, टेंजेंट थीटा, क्लियर है। कोस से cos cancel, that is F by N upon, ये कैंसिल हो गया पूरा, one minus F by N sine upon cos tangent theta is equal to V square by R G. अब तो आपको मालूम ही होगा, ये तो आप पहले से ही पढ़ते आए हो फ्रिक्शन में, ये इसका तो जिक्र बहुत हुआ है, है coefficient of friction F by N, ये आपने पढ़ा है। तो एफ बाई एन दो जगह है हमारा, तो ये बन जाएगा tangent theta plus mu upon one minus mu tangent theta is equal to V square by R G. यहाँ से we square निकाल लीजिए आप, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए इसकी, तो ये हो जाएगा mu tangent, sorry mu plus tan theta upon one minus mu tan theta, ठीक है। स्क्वायर हट जाएगा, अंडर रूट लग जाएगा। इतनी बात समझ में आ गई, सिंपल कैलकुलेशन है, टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करना, कंसेप्ट पे ध्यान देना है, ठीक है।
अब एक स्पेशल केस जो कि कई बुकों में दे रखा है, वो फ्रिक्शन ख़त्म कर रखा है, ये सिंपल सिंपल से केस लगा रखे हैं। ये मैं पहले भी आपको करवा चुका हूँ, याद हो तो जब मैंने इंट्रोडक्शन पार्ट करवाया था तो ये केस मैंने ज़रूर करवाया था वहाँ पे, और ये हम निकाल चुके हैं बच्चों, ये यहाँ से भी प्रूव हो जाएगा, आपको डबल फ़ायदे हो जाएंगे इसके। इंट्रोडक्शन पार्ट में मैं ये सारी बातें करवा चुका हूँ। जो स्पेशल केस मैं यहाँ पे लगाने वाला हूँ वो स्पेशल केस है कि यहाँ पे फ्रिक्शन ख़त्म कर दिया। फ्रिक्शन मतलब कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन ख़त्म, फ्रिक्शन ही वहाँ से ख़त्म कर दिया, तो कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन म्यू वो पूरी तरह से ख़त्म हो गया, तो अप्लाई कर दीजिए ना। देखो यहाँ जीरो, पूरा जीरो, यहाँ जीरो, क्या बच गया, V is equal to under root R G tan theta. बोलो आया ये पहले, ये करवा चुका हूँ मैं प्रीवियस लेक्चर में, ठीक है। तो बिल्कुल रटने की, देखो कंसेप्ट है, वहाँ से आप क्लियर कर चुके, दोबारा आ गया, दोबारा आ चुका है। यहाँ से टेन थीटा कैसे निकालोगे वो भी मैं करवा चुका हूँ आपको, एंगल निकालना भी करवा चुका हूँ, फिर भी आप निकाल सकते हो यहाँ से। स्क्वेयरिंग बोथ साइड करो, टेन थीटा निकालो, V square is equal to R G tan theta, तो टेन थीटा कितना हो जाएगा, V square by R G. Clear है। तो थीटा यहाँ से कितना आ जाएगा, इनवर्स बन के आ जाएगा, tan inverse V square by R G. बोलो आ गया, क्लियर हो गया ना, बढ़िया। अब यहाँ पे है ना कुछ छोटी छोटी बातें और करवा देता हूँ मैं आपको। यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि जो फ्रिक्शन होती है ना बच्चों, फ्रिक्शन किधर भी लग सकती है, पता है आपको। फ्रिक्शन डाउनवर्ड भी लग सकती है और फ्रिक्शन अपवर्ड भी लग सकती है। डिपेंड करता है, डिपेंड करता है कि गाड़ी की स्पीड कितनी है। देखो गाड़ी की स्पीड जो मैक्सिमम होती है वो कितनी होती है, under root R G tan theta. आज भी करवाया, पहले भी करवाया। केस नंबर वन, अगर वेलोसिटी बड़ी कर दूं आर जी टेन थीटा से, मैंने आपको बताया था ना, तो मुझे बताओ कि फ्रिक्शन किधर लगेगा, नीचे की तरफ लगेगा या बाहर की ऊपर की तरफ लगेगा? पता है ना, बैंकिंग ऑफ रोड गाड़ी थी तो फ्रिक्शन ऐसे लगेगा नीचे या ऊपर लगेगा, बस इतना बताना है आपको। देखिए अगर वी अगर ज़्यादा है, वी ज़्यादा का मतलब क्या है कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स ज़्यादा, बॉडी बाहर की तरफ खिसकेगी, बॉडी बाहर जाएगी तो फ्रिक्शन क्या होता है, बॉडी बाहर जाएगी तो फ्रिक्शन तो उसको अपोज करेगा ना, डाउनवर्ड। तो यहाँ पे फ्रिक्शन किधर लगेगा, डाउनवर्ड। इस केस में फ्रिक्शन कहाँ लगेगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में। सेकंड केस में अगर मैं इसको लेस कर देता हूँ, लेस कर देता हूँ तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कम हो जाएगी, बॉडी नीचे की तरफ खिसकेगी, डाउनवर्ड डायरेक्शन में बॉडी आना चाहेगी, नीचे की तरफ स्लिप होगी, तो फ्रिक्शन किधर लगेगा, उसको अपोज करेगा, ऊपर की तरफ उसको बैलेंस करेगा। तो याद रखना यहाँ पे फ्रिक्शन किधर लगेगा, ऊपर की तरफ, यानी अपवर्ड डायरेक्शन में। ये कुछ सिंपल सिंपल से केस थे और कुछ नहीं है, ठीक है। ये कंसेप्ट से आपको क्लियर हो गई। तो मैंने यहाँ पे बैंकिंग ऑफ रोड के दो केस करवाए आपको। कौन कौन से दो केस बच्चों, एक बार सरफेस बिल्कुल स्मूथ ले लिया और एक बार सरफेस रफ ले लिया। स्मूथ सरफेस पे फ्रिक्शन नहीं थी तो बचाएगा कौन? बॉडी को किसने बचाया था? एन साइन थीटा ने। क्लियर? जब फ्रिक्शन आ गया तो एन साइन थीटा तो बचा ही रही है, साथ साथ में फ्रिक्शन और आ गया उसकी हेल्प करने के लिए। क्लियर है? तो फ्रिक्शन चेंज हो सकती है, डाउनवर्ड भी अपवर्ड भी, लेकिन फ्रिक्शन की एक लिमिट होती है। ठीक है, याद रखना। ये मैं लॉज ऑफ फ्रिक्शन, फ्रिक्शन भी करवा चुका हूँ ये सारी चीज़ें। तो I hope आपको क्लियर हुआ होगा बैंकिंग ऑफ रोड। मेरे हिसाब से इसमें सर्कुलर मोशन में और कुछ खास टॉपिक बचे नहीं हैं, क्योंकि मैं सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन और angular acceleration, net acceleration, tangential acceleration, angular velocity, angular velocity हो गया, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, उनके बीच का रिलेशन, ये सब कुछ हम पहले भी कर चुके हैं। ठीक है, I hope आपको क्लियर हो गई होगी सारी चीज़ें। ठीक है, बहुत ही जल्द मैं वर्क पावर एनर्जी आपके लिए लाने वाला हूँ, शुरुआत करेंगे। इसमें सिर्फ एक टॉपिक और बचता है कि जो लॉन्ग आंसर टाइप में आता है, motion in a vertical circle, वो नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलेगा। ठीक है, तो पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.